इंडिया में इन्फ्लेशन रेट यानी महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ रही है और जिसको कंट्रोल में लाने के लिए आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो Repo rate है उसको 40 बेसिस पॉइंट से बढ़ाया है और जिसके चलते अगले आने वाले कुछ दिनों में आप देख सकते हो जो भी इंडिया के बड़े बैंक्स है, जो नेशनलाइज बैंक्स है या सारे बैंक्स है, वो अपने home loan, car loan, personal loan जो भी लोन्स है उसके इंटरेस्ट रेट यहाँ पे बढ़ाने के चांसेस है। ये अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो सबसे पहले जैसे कि मैंने बताया आरबीआई ने 40 बेसिस पॉइंट बढ़ाए और उसके चलते एचडीएफसी ने 30 बेसिस पॉइंट्स का प्राइम लेंडिंग रेट बढ़ा दिया। लेकिन कुछ दिनों पहले यानी कि ये जो 30 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी होने वाली है वो 9 मई 2022 से होने वाली है, लेकिन 1 मई 2022 से ही एचडीएफसी ने 5 बेसिस पॉइंट्स ऑलरेडी बढ़ाया है। तो आपका यहाँ पे जो टोटल प्राइम लेंडिंग रेट है वो 9 मई से अगर देखा जाए तो आपका 35 बेसिस पॉइंट से बढ़ेगा। यानी कि अगर आपका करंट इंटरेस्ट रेट 7% चल रहा है तो आपको 9 मई से जो है seven point three five percent का इंटरेस्ट रेट आपको देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप नया लोन चाहते हो तो पिछले कुछ दिनों तक आपको जो लोन है वो 6.7% से मिलता था, वो जो अभी आपको 7.05% से मिलेगा, क्योंकि 35 बेसिस पॉइंट यहाँ पे बढ़ोतरी हुई है। और जिसके चलते आपको ईएमआई में कितना डिफरेंस आएगा, मान के चलते हैं कि आपका टेन्योर अभी 15 साल का बाकी है और आपका जो अमाउंट है, जो प्रिंसिपल अमाउंट है, वो अगर 30 लाख, 40 लाख, 50 लाख या 60 लाख से, तो अगर आप करंट ईएमआई के साथ 7% के साथ देखते हो या फिर न्यू ईएमआई 7.35% के साथ देखते हो तो वहाँ पे कितना डिफरेंस आता है यहाँ पे देखेंगे। तो अगर आपका 30 लाख का यहाँ पे लोन है तो करंट ईएमआई आपका twenty six thousand nine hundred and sixty five rupees था, जो कि बढ़ के twenty seven thousand five hundred and fifty five rupees बढ़ेगा। तो आपको 30 लाख के लोन के लिए हर महीना 590 रुपीज़ एक्स्ट्रा देने की ज़रूरत है। अगर आपका 60 लाख का लोन है तो पहले आपको fifty three thousand nine hundred thirty rupees देने पड़ते थे, जो कि आगे fifty five thousand and one hundred eleven rupees आपको देने पड़ रहे हैं। तो आपको जो हर महीने ग्यारह सौ इक्यासी रुपीज़ आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। यही अगर आपका 20 साल का लोन है तो आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर कि 60 लाख के लोन के लिए आप पहले forty six thousand five hundred and eighteen rupees pay करते थे, वो अभी नया ईएमआई जो है वो forty seven thousand seven hundred and eighty seven rupees यहाँ पे आपको पे करने पड़ेंगे। तो लगभग बारह सौ उनहत्तर रुपीज़ यहाँ पे बढ़ेगा। 50 लाख का लोन है तो आपका जो डिफरेंस है वो one thousand fifty seven rupees से यहाँ पे बढ़ेगा। तो जो नेक्स्ट है तो होम लोन का अगर आपका टेन्योर 25 इयर्स का है तो उसमें भी आप देख सकते हो कि 30 लाख के लोन के लिए six hundred and seventy five rupees extra देने पड़ेंगे हर महीना। 40 लाख के लिए eight hundred ninety nine rupees extra देने पड़ेंगे, 50 लाख के लिए one thousand one hundred twenty four rupees extra देने पड़ेंगे और 60 लाख के लिए आपको one thousand three hundred and forty nine rupees यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। ये तो हो गई आपकी महीने की बात। आप बोलोगे कि पाँच सौ रुपये हज़ार रुपये ही सिर्फ महीने के यहाँ पे चेंज हो रही है, लेकिन ओवर the पूरा टेन्योर अगर आप कैलकुलेट करते हो जो ईएमआई है उसके चलते आपको यहाँ पे कितना ज़्यादा डिफरेंस देने की ज़रूरत है ये यहाँ पे देखेंगे। तो जैसे कि एक कैलकुलेशन देख लेते हैं कि 50 लाख का यहाँ पे लोन है और उसमें अगर आप पहले सेवन परसेंट के हिसाब से आप जो इंटरेस्ट पे करते थे वो था forty three lakhs three thousand and five hundred rupees, यानी कि कुल मिला के जो टोटल अमाउंट आप पे करते थे वो थी ninety three lakh three thousand and five hundred rupees. लेकिन अगर आप देखोगे कि जो नया इंटरेस्ट रेट है वो 7.35 परसेंट से है, तो वहाँ पे आपको 43 लैक्स के बजाय forty five lakhs fifty seven thousand and three hundred and fifty six rupees देने पड़ेंगे। यानी कि जो total amount principal plus interest होगा वो ninety five lakhs fifty seven thousand three hundred fifty six यहाँ पे आपको देने पड़ेंगे। यानी कि जो टोटल डिफरेंस है वो two lakh fifty three thousand eight hundred fifty six rupees है। जो अगर आप यहाँ पे देख सकते हो कि 20 साल के लिए आपका लोन है और आपके अमाउंट प्रिंसिपल अमाउंट 30 लाख बाकी है, तो आपका डिफरेंस यानी कि यहाँ पे one lakh fifty two thousand two hundred fifty rupees extra आपको सिर्फ जो अभी जो 35 बेसिस पॉइंट से इंटरेस्ट बढ़ा है उससे देने पड़ेंगे। 40 लाख के लिए 2 लाख रुपीज़ एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, 50 लाख के लिए 2.5 लाख रुपीज़ एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे और 60 लाख के लिए 3 लाख रुपीज़ यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा देने। अगले आने वाले कुछ दिनों में और भी आपको यहाँ पे इंटरेस्ट रेट में बढ़ोतरी मिलने की चांसेस यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं अगले एक दो सालों में। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो के थ्रू आपको कुछ आइडिया आई होगी नया इंटरेस्ट रेट के साथ आपको कितना चेंजेस आएंगे। तो ये वीडियो अगर अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। Thank.